प्रदेश वासियों के लिए मौसम से जुड़ी इस वक्त एक नहीं जानकारी सामने आ रही है जहां बताया जा रहा है कि अगले 48 घंटों में 36 गड़ में होगी मांसुन की इंट्री दरसल 36 गड़ के बस्तर, गर्याबन, सुक्मा, जज़पूर, रैगर में एक सबताबाद मौसम ने हलकी रहात दी है दक्षिन इलाके के कई जीले में पारा आट डिगरी तक गिर गया बस्तर में प्री मांसुन की इस्तिती भी बनने लगी है इस बीच मौसुवी भाग के नु ताविक, रैपुर, सर्गुजा और बिलाशपुर संभाग के कई जीलों में लू चलने के असार है जहां 22 जुन को प्रदेस में एंट्री करने वाला मांसुन अब 25 जुन तक बस्तर में प्रवेस करेगा विच अगर मौसमी सिष्टम की बात करे तो उसकी भी जानकारी हम आ अगी बरती हैं एक उपरी हवा का चकरी चकरवाती परी संचरन उत्तर पूर्व बिहार और उससे लगे पूर्वे उत्तर प्रदेस के उपर 0.9 किलोमेटर उजाई तक फैला है इसके असर से प्रदेस में एक दो इस्तानों पर हलकी वर्स होने तथा गरत चमक के साथ छीट परने और व्रजपात की संभौन है और वहीं राजधानी रायपुर में अगास आंसिक में रहेगा इस बीच मौसमी से सग्गे एच पी चंदर ने बताया कि बीते शुमार को दक्षिन पस्षिम मांसुन पस्षिम मंगाल के सेज भाग और सिक्किम पहुच चुका है जहां अगले दो से तीन दिनों में इसके ओरिसा पहुचने की संभौना भी पढ़ रही है इसके अलावा छेत्री चक्रवात की वज़े से कुछ पैकेट में बुंदा बांदी और हलकी बारिस के भी संकेत मौसम विभागने बताए हैं ये रही दोस्तों मौसम की एक नई जानकार जो की हमने आपको बता दी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो इन्फरमेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा मिलते हैं ऐसी और नहीं जानकारियों के साथ नेक्स्ट अपडेट में